नमस्कार आदाब, मैं हूँ रितांश और NewsClick में आपका स्वागत है। हमारे साथ है प्रबीर पुरकायस्था, जो कि NewsClick के मुख्य संपादक हैं और पीपल science नेटवर्क के संस्थापक सदस्य हैं। आज हम प्रबीर से Union Minister सत्यपाल सिंह के बयान पे बात करेंगे। तो प्रबीर, Union Minister सत्यपाल सिंह ने कहा है कि डार्विन की थ्योरी, जो evolution की थ्योरी है, वो गलत है। तो इस बयान को हम किस तरह देखें?
पहली बात, इसको पागलपन न समझे। सबसे आसान होता ये समझना कि आदमी इंसान जो है पागल हो गया है। ये कहते हैं कि पीएचडी किया है केमिस्ट्री में दिल्ली यूनिवर्सिटी से, ये ये भी है कि पुलिस ऑफिसर रहे हैं बहुत साल तक, इसके बाद Union Minister बने हैं। मैं इस पर कटाक्ष नहीं करना चाहता हूँ, पुलिस ही कैसे किया और पीएचडी कैसे किया, इस बात में नहीं जाना चाहता हूँ। मैं सिर्फ कहना चाहूँगा इसके पीछे एक राजनीतिक मकसद है, इसको वैज्ञानिक तर्क न समझे, क्योंकि डार्विन की थियरी कहाँ सत्य है, क्या evolution कितना तक डार्विन ने कहा था नहीं कहा था, ये बहस नहीं है। ये तो बहस वैज्ञानिकों में होता रहता है और ऐसा नहीं कि डार्विन ने जो थियरी दिया था बिल्कुल उसी तरह हम चल रहे हैं, उसमें बहुत सारे बदलाव भी हुए हैं। eवोल्यूशन को जो हम जानते हैं जिस तरह से, उसको अगर कोई डिनाई करता, कहता नहीं हुआ है, ये तो पागलपन है, इसको हम उस तरह से देखे ही नहीं। ये तो एक पॉलिटिकल प्रोजेक्ट है जिसके ज़रिए वो धर्म के नाम पे एक ऐसी वातावरण बनाना चाहते हैं जिसका एक राजनीतिक मकसद है, और इस राजनीतिक मकसद में ये कहते हैं विज्ञान या तर्क जो है उसको सर झुकाना पड़ेगा धर्म के सामने, और ये धर्म कौन बताएगा ये तो खैर अलग बात है, ठीक है ना। उसमें तो धर्म महानता के बताएँगे, वो बोलेंगे वेदों में ये था, उसके खिलाफ कोई बोल ही नहीं सकता, फलाना धमाका। तो ये हम समझे कि हमारे तर्क संगत वैचारिक विमर्श जो है इसके खिलाफ एक ऐसा माहौल पैदा करना जिसमें राजनीतिक विश्लेषण न हो, तर्क न हो, बल्कि एक किस्म की खास तौर पर एक किस्म की सोच लोगों पर थोपे धर्म के नाम पे। इसीलिए धर्म बनाम विज्ञान का ये बहस खड़ा करने की कोशिश कर रहे हैं।
दक्षिणपंथी संगठन ना सिर्फ इंडिया में बल्कि बाहर भी evolution की थ्योरी पे खासकर इस तरह की बातें करते रहे हैं। हमारे प्राइम मिनिस्टर ने भी कुछ समय पहले बोला था कि गणेश का जो सर था वो प्लास्टिक सर्जरी से हुआ था, और इस तरह के तर मतलब बेकार के जो बयान आते रहे हैं। एजुकेशन मिनिस्टर राजस्थान के, उन्होंने बोला था कि गाय ना सिर्फ सांस लेती है बल्कि ऑक्सीजन छोड़ती भी है। तो इस तरह के जो प्रोजेक्ट है इस पर आप क्या समझा जाए?
देखिए, जो विज्ञान के खिलाफ, evolution के खिलाफ अमेरिका में ख़ास तौर से वो क्रिएशनिज्म के नाम पे कुछ लोग कर रहे हैं, वो भी एक इसी तरह का राजनीतिक प्रोजेक्ट है। इसको न समझे कि वो भी कोई ख़ास वैज्ञानिक बहस हो रही है, कोई वैज्ञानिक बहस इस पर नहीं है। कुछ लोगों को इकट्ठा करके ये कहना कि बाइबल में जो समझ है उसको स्कूल में पढ़ाना है, ये तो सिर्फ क्रिश्चियन धर्म को स्कूल में ले आने की कोशिश है। जिस तरह हमारे यहाँ पर सरस्वती शिशु मंदिर के नाम पे जो पढ़ाया जाता है, अब जो तथाकथित एजुकेशन मिनिस्टर, उनकी एजुकेशन की खैर बात अलग है कि उनकी एजुकेशन मिनिस्टर दूसरी जगहों पे ये सब कह रहे हैं कि इतिहास जो है वो हमारी माइथोलॉजी जो कहता है वही करना पड़ेगा। तो अब एक चीज़ सोचिए ज़रा, इस, इसको गहराई से सोचिए कि विज्ञान को तो धर्म के सामने सर झुकाना पड़ेगा और इतिहास वो तर्क पे आधार पे नहीं होगा। अगर हम कल्चर करें जिस पे सृजनशीलता होती है, नई नई सोच होती है, पुराने चीज़ को नई तरह से पेश की जाती है, वो कह रहे कि वो जो इतिहास पे जो लिखा है बिल्कुल वही होगा और कुछ नहीं कर सकते आप। तो मैं कहता हूँ कि इतिहास पे जो लिखा है, ऑल्टरनेट हिस्ट्री लोग लिखते हैं बाहर, जो काल्पनिक इतिहास लिखते हैं उसको सब हम बंद करते। तो इतिहास में क्या हुआ है सिर्फ यही बहस नहीं है, सृजनशीलता पर भी एक बहस इस तरह से चल रही है। तो एक अजीब व गरीब माहौल बनाई जा रही है। माइथोलॉजी की डोमिनेंस जो है, माइथोलॉजी हावी कर दी जा रही है विज्ञान पे और कल्चर पे भी। तो सृजनशीलता पर भी हावी कर दिया कर दिया जा रहा है और तर्क पे भी कर दिया जा रहा है। तो ये साफ साफ इसको समझना चाहिए कि हमारी सृजनशीलता और हमारे तर्क के खिलाफ एक हवा खड़ा किया जा रहा है धर्म के नाम पे, जिससे हम सोचना बंद करें, सृजनशीलता बंद करें। आपने विज्ञान के बारे में वो जो अमेरिकी संस्थाओं के बात का, राम माधव जी ने इसको उदाहरण के रूप में दिया है, उनको जानना चाहिए, उनको थोड़ी जानकारी होनी चाहिए लोग है क्या, ठीक है ना। इनको तो कहना है बाइबल में जो कुछ लिखा है वो सब हूबहू सत्य है और चार हज़ार चार साल पहले भगवान ने पृथ्वी को बनाया है और सब चीज़ को वैसा ही वैसा दिया यहाँ पर पेश किया है, कोई evolution नहीं हुआ। हर जानवर जो है वो खुदा ने वैसे बना के चार हज़ार चार बीसी में इसको पृथ्वी में भेजा है। हमारा यहाँ पर अगर कोई राजनीतिक कार्यकर्ता इस तरह के बात करता है तो उसको तब स्वीकार कर लेना चाहिए, बाइबल ही उसका धर्म है, ठीक है ना। वो कहाँ का हमारा वेद में भी तो ये नहीं लिखा है, न कि लिखा है कि evolution गलत है वेद में, तो कहाँ से ये आ रहा है, इसको समझने की ज़रूरत है। ये मेरे ख्याल से एक पूरी तरह से राजनीतिक प्रोजेक्ट है और इसका मकसद राजनीतिक है, धर्म ना धर्मीय है ना कि वैज्ञानिक है।
एक तरफ हम ये देखते हैं कि सरकार इस तरह की और इसके मिनिस्टर इस तरह की बातें कर रहे हैं, दूसरी तरफ हम देखते हैं कि स्मार्ट सिटी की बात भी हो रही है और दूसरी तरफ हम देखते हैं कि बुलेट ट्रेन की बात भी हो रही है। तो इसमें कोई कॉन्ट्रडिक्शन आपको दिखाई देता है या फिर ये किस तरह और क्यों हो रहा है?
एक सोचने वाली बात है कि तर्क से तो घबराते हैं, पर टेक्नोलॉजी के विकास से उनको अच्छ, उनको अच्छा लगता है। टेक्नोलॉजी विकास उनको अच्छा लगता है। स्मार्ट सिटी होनी चाहिए, हमारे पास कंप्यूटर होने चाहिए और हमारे पास गाड़ियाँ, मोटर गाड़ियाँ होनी चाहिए, हवाई जहाज़ पे हम चले, ये उनको अच्छा लगता है। कंप्यूटर से करना क्या है? धर्म को प्रचार कर, प्रचार करना, ठीक है ना। तो इसीलिए ये ना ना समझिए कि इस पे परस्पर विरोधी एक बात है, क्योंकि टेक्नोलॉजी अच्छा लगना और विज्ञान जो हमारे चारी चारों ओर जो प्रकृति है, समाज है, उसको समझना, वो उनके लिए खतरा है। टेक्नोलॉजी उनको लिए खतरा नज़र नहीं आता, पर वो नहीं समझ पा रहे हैं कि टेक्नोलॉजी के विकास तभी हो सकती है जब वैज्ञानिक विकास हो, हमारे अंदर जिज्ञासा हो, हमारे अंदर सृजन सृजनशीलता हो। ये तीनों चीज़ अगर नहीं होगी तो हमारा टेक्नोलॉजी के विकास में नहीं हो सकता। इसीलिए हिंदुस्तान में हम बहुत सारे चीज़ नहीं कर पाए। पेपर हमारे यहाँ बाहर से आया, हमारे यहाँ आर्च जो है, डोम आर्च, ये सब बाहर से आया, क्योंकि हम सृजनशीलता को, अपने तकनीकी विकास को हमारे सोचने वाले लोगों से अलग कर दिया था। इसीलिए हमारे कास्ट सिस्टम ये चीज़ों को अलग-अलग करके रखा था और इसके वजह से तकनीकी विकास हिंदुस्तान में बाहर से ज़्यादातर आया है। और हमारे यहाँ बौद्धिक विकास तो था, क्योंकि आंकड़े करना, गणित करना, आसमान को देखना, फिलॉसफी करना, ये सब तो हमने किया है, पर हमने अपने हाथ से काम करने से इनकार कर दिया जिनके पास वैज्ञानिक समझ थी। और इसीलिए इसको अलग-अलग करने से दोनों का नुकसान हुआ, न कि हम अपने टूल्स को, औजारों को विकास कर पाए और न कि उस विकास के ज़रिए विज्ञान का विकास कर पाए। तो वहाँ पर एक अलगाव जो होता है, एक इस तरह से एक बैरियर बन के रह जाता है, जिसकी वजह से इसकी आगे हम नहीं ले जा सकते। बिल्कुल सही है, टेक्नोलॉजी अगर हम विज्ञान के वैज्ञानिक सोच के अलावा अगर बनाना चाहे, उसको बहिष्कार करके बनाना चाहे, तो इसका मतलब है टेक्नोलॉजी अब बाहर से खरीदेंगे, आप खुद बना नहीं पाएंगे।
तो कहीं ना कहीं ये जो पूरा सारी बयानबाजी है, उसको हम उस तरह से भी देख सकते हैं ना कि जिस तरह तर्क संगत ढांचों पर लगातार हमले हो रहे हैं और लगातार रैशनलिस्ट को मारा जा रहा है, कहीं ना कहीं ये उसी धारा में दिखाई देता है आपको?
बिल्कुल, मैंने जो कहा कि इसको वैचारिक सोच और ख़ास तौर से क्रिटिकल सोच जो है उसके खिलाफ है, और क्रिटिकल और वैज्ञानिक सोच के खिलाफ होना आप कैसे करेंगे, उसका विरोध कैसे करेंगे? तो विरोध आखिर लाठी और बंदूक से कर सकते हैं, क्योंकि विचार से तो नहीं कर सकते। वैचारिक स्तर पे अगर आप विरोध नहीं कर सकते हैं तो आपको दूसरे औजार अपनाना पड़ेगा। इसीलिए रैशनलिस्ट का हत्या करना, क्योंकि वो रीज़न के खिलाफ जब है, उनकी लड़ाई है, रीज़न के खिलाफ वो लड़ाई कर नहीं सकते, उस पर तर्क चाहिए, और उस तर्क उनके पास क्योंकि नहीं है, इसीलिए उनको गोली से करना पड़ रहा है।
तो इस पूरी आखिरी सवाल यह है कि इस पूरी जो प्रक्रिया है इसका क्या मकसद है, जो एकदम पिन पॉइंटेड मकसद क्या है सरकार का, रिजीम का?
मैंने तो कहा कि सरकार में आने के बाद इनका इरादा ही है कि वैचारिक स्तर पे सोचने से लोगों को बंद कर दिया जाए, लोगों ने सोचने की क्षमता उनसे ले ली जाए, सृजनशीलता इस इन सब चीज़ों को ले ली जाए और उनको ये पढ़ाया जाए कि हम जो कह रहे हैं, सरसंघ चालक जो कहेंगे उसी संचालना से पूरी देश को एक तरह से चलता है। गोलवालकर का, सावरकर का जो थीसिस हुआ करता था कि हमें हिंदुस्तान को हिंदुआइज करना है और हिंदू हिंदुइज्म को मिलिटराइज करना है। और सावरकर ने कहा था, मेरा हिंदुत्व से हिंदुइज्म का कोई मेल नहीं है, ये तो एक अलग प्रोजेक्ट है। तो हमको ये समझना चाहिए पूरी तरह से राजनीतिक प्रोजेक्ट है, ये धार्मिक प्रोजेक्ट है ही नहीं।
धन्यवाद प्रबीर हमसे बात करने के लिए, और आप बाकी खबरों के लिए आप देखते रहिए न्यूज़ क्लिक। Thank you.